इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं sail stock के बारे में, steel authority of India stock के बारे में। इसमें एक न्यूज़ ट्रेंड हो रहा है कि राकेश झुनझुनवाला ने अपने जो स्टेक इस स्टॉक में थे उसको आ, कम किया है और लगभग 2.75 करोड़ के आसपास के शेयर का सेल किया है। टेक्निकली इस स्टॉक को देखेंगे तो आप पाएंगे कि सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इस स्टॉक ने लगभग पिछले थ्री मंथ में माइनस वन परसेंट के रिटर्न दिए हैं कि अगले सिक्स मंथ में इस स्टॉक में बारह परसेंट के करेक्शन के बाद पिछले तीन महीने से ये स्टॉक कंसोलिडेट होते हुए दिख रहा है। इस स्टॉक में डिलीवरी देखेंगे तो मोर देन थर्टी परसेंट के आसपास की डिलीवरी है और कंटिन्यूस ये स्टॉक एक वन साइडेड डाउन ट्रेंड में ट्रेड होते हुए दिख रहा है पिछले आठ दस दिनों से, जहां इस स्टॉक ने लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हमने देखा कि कुछ समय पहले 97 से वन साइडेड अप ट्रेंड दिखा इस स्टॉक में 112 तक के प्राइस का, अगेन वहां से स्टॉक डाउन ट्रेंड दिख रहा है। तो पर्सनली रिकमेंडेशन रहेगा कि अगर आप ऑलरेडी लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टेड हैं तो आप इन्वेस्टमेंट बनाए रखें, यहां से एग्जिट करने की गलती नहीं करें। अगर आप मीडियम टर्म या शॉर्ट टर्म के लिए बाइंग करना चाहते हैं तो इस स्टॉक में आपको 98 तक के प्राइस के लिए वेट करना चाहिए, जिसका दो मुख्य कारण है। पहला, जब भी ऐसे वेल नोन इन्वेस्टर का सेलिंग का न्यूज आता है तो थोड़ा बहुत रिटेल इन्वेस्टर भी सेल साइड जाते हैं और ग्लोबली जो सेल ऑफ हमने डाउजोन और नैस्डैक में देखा है उसका इंपैक्ट अपने मार्केट पर भी दिखेगा। तो 98 तक के लेवल के लिए वेट करना चाहिए। 95 टू 98 का जो लेवल है वो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है इस स्टॉक को बाइंग करने की। फिर अगेन 88, 85 के स्टॉप लॉस को लगा करके इस स्टॉक में पहला टारगेट 112.15 और सेकेंड टारगेट 135.40 विद इन सिक्स मंथ और जो 115 तक का टारगेट है within maximum one month to 1.5 month के ड्यूरेशन में श्योरली दिखेगा। साथ में इस स्टॉक का जो टारगेट आईएफएल के द्वारा दिया गया है वो टारगेट दिया गया है एक सौ सत्रह रुपये का, विद इन मैक्सिमम थ्री मंथ के ड्यूरेशन में ही 117 तक का टारगेट इस स्टॉक में दिखेगा। इस बात को अपने नोटबुक में श्योरली नोट कर ले और अगले कमेंट बॉक्स में श्योरली कमेंट करें।